Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ मिक्स्ड अचार, जो कि एक डिफरेंट वे में बनाया है मैंने। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 500 ग्राम सेम लिया है और सेम को वॉश करके इसके रेशे निकाल दिए हैं। आप दोनों साइड से रेशा निकाल लें और साथ में इसे मैंने तीन टुकड़ों में तोड़ लिया है। आप चाहें तो चाकू से काट लें। और साथ में मैंने एक गोभी ली है। गोभी को के छोटे छोटे फ्लोरेट्स काटे हैं मैंने और पीछे से चीरा लगा दिया है। साथ में मैंने लिया है तीन गाजर। गाजर को छील के वॉश करके लंबे लंबे काट लिए हैं, दो से ढाई इंच लंबे हैं। और साथ में मैंने 100 ग्राम अदरक और 100 ग्राम हरी मिर्च ली है। अदरक को छील के धो के लंबे लंबे काटे हैं पतले पतले, और हरी मिर्च की डंठल निकाल दी है और इसमें चीरा लगा दिया है। तो ये हमारी प्रिपरेशन हो गई है। अब हम इसे एक पतीला लेंगे और तीन लीटर पानी इसमें डालेंगे, साथ में आधा चम्मच नमक, और इसे उबलने चढ़ाएंगे ढककर। जब पानी उबलना शुरू हो जाए तो हम इसमें पहले गोभी डालेंगे। इन गोभी को उबाल आने तक हम उबालेंगे। गोभी डालने के बाद एक उबाल आनी चाहिए। जब उबलना शुरू हो जाए फिर हम इसमें सेम डालेंगे। साथ ही जब सेम डाल दें तो सेम को भी एक बार उबाल आने दें अच्छे से। जब इसमें तेज़ उबाल आ जाए तो फिर हम इसमें गाजर डालेंगे और इसे भी उबलने देंगे हम। दो मिनट इन सारी सब्जियों को हम उबालेंगे और इसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और इन सब्जियों को छान के अच्छे से निकाल लेंगे। आप किसी, किसी टोकरे में या बास्केट में निकाल लीजिए इनको छान के। थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ दीजिए, पानी निकल जाएंगे इनके। आप चाहे तो सब्जी की क्वांटिटी कम और ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। जो भी सब्ज़ी आपको अच्छी लगती है आप इसमें डाल सकते हैं। और जैसे सेम आपने ज़्यादा खाना है तो आप सेम ज़्यादा ले लें, गोभी ज़्यादा ले लें। अब हम अपने मसाले तैयार करेंगे। तीन बड़े चम्मच पीली सरसों और एक बड़ा चम्मच राई, इसको हम दरदरा पीसेंगे। इनको हम इकट्ठा कर लेंगे। इसमें हम मिलाएंगे एक बड़ा चम्मच हल्दी, दो चम्मच नमक और एक चम्मच लाल मिर्च। नमक आप स्वाद के हिसाब से ले लें। अब एक कढ़ाई में मैंने 200 ml सरसों का तेल लिया, जो कि एक बड़ा कप होता है। इसे मैं तेज़ गरम करूंगी पहले। जब ये गरम हो जाए तो गैस को ऑफ़ करके मसाले डालूंगी।
अब इनको मैं चला लूँगी। बस मुझे मसालों को पकाना नहीं, बस तेल गरम करना था तेज़। और अब इन सब्जियों की पानी निकल गई तो अब इसमें हम अजवाइन डालेंगे, मंगरैन डालेंगे आधा आधा चम्मच और आधा चम्मच काला नमक डालेंगे। साथ में जो हमने काट के रखे थे हरी मिर्च और अदरक वो डालेंगे। साथ ही जो मसाला हमने तैयार किया था कढ़ाई में वो हल्का गर्म होगा, उसको आप साथ ही साथ डाल दें और डाल के अच्छे से मिक्स करें। ये अचार आप बहुत दिन तक नहीं रख सकते हैं, बस आप महीना रख सकते हैं। इसको आप बनने के बाद फ्रिज में रख लें या फिर बाहर भी रख सकते हैं। तो इसे आप नेट लगा के धूप में दो से तीन दिन, अगर तेज़ धूप है दो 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 दिन, नहीं तो इसको माइक्रो कर ले आप तीन मिनट के लिए और सर्व करें रोटी पराठों के साथ। Thank you.